तुम कमा रहे हो 27 रुपे, वो कमा रहे हैं 16 100 क्रोड रुपे, कर्द माफ हो रहे हैं उनके, हवाई अड़े बंदरगा दिये जा रहे हैं उनको, आपको कोई सहायता नहीं मिल रही है, और जब जब BJP को मदद चाहिए, दिली में, संसद में, पार्लिमेंट में, कौन आता है म BRS, और BRS को कौन मदद कर रहा है तेलंगाना में, बताइए, MIM, MIM मदद कर रही है BRS को, देख लिजे, BRS, MIM, BJP, एक तरफ, तेलंगाना की सारी जम्ता, दूसरी तरफ, कॉंग्रेस, दूसरी तरफ, आज कॉंग्रेस आपके साथ खड़ी है, बेनों और भाईयों, गलत फेहमी में मत रहो, OVCG के भाशन सुनो, OVCG किस पर आक्रमन करते हैं, नई, KCR पे नहीं करते हैं, BJP पे नहीं कर रहे हैं, OVCG राहुल गान्दी पे हमला करते हैं, सोचिए, राहुल गान्दी वो शक्स है, जो कन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तक पैदल, चार हजार किलमीटर चला, क्यूं चला, बहनों और भाईयों, क्यूं चला, इस देश की एकता के लिए, भारत जोड़ो बोल के चला, और OVCG किस पर आक्रमन करते हैं, किस पर हमला करते हैं, राहुल जी पे, तो सोच लीजिए और पूरा खेल समझ लीजिए, M.I.M. दूसरे प्रदेशों में 40-50 सीट लड़ती हैं, तैलंगाना में आकर 9 सीट लड़ रही हैं, पूछो, सवाल उठाओ, जागरुक बनो, आपके धर्म, आपके जज़बातों का इस्तिमाल हो रहा है, ये चुनाओ, अपने सपनों पे लड़ो, अपने विकास पे लड हो कि जिनों ने बलिदान दिया तैलंगाना के लिए, तैलंगाना को बनाने के लिए, उनका एक एक सपना साकार हो, इस पर लड़ो ये चुनाओ, अपने लिए काम करवाओ वहनों और भाईयों, ये तारे नेता जो इस प्रक्ट पे खड़े हैं, ये आपके लिए खड़े ह आपने खड़ा कराया है जो मंच पे आकर आपको बड़े-बड़े भाशन देते हैं हम सब हम सब को आपने बनाया है आप ये वोट नहीं देते न तो कोई यहाँ पे नहीं खड़ा होता आपने अगर सत्ता नहीं दे होती तो KCRG का ना महल होता ना farmhouse होता आपने अगर सत्ता नहीं दि होती तो BJP की ये लूट नहीं मचती और ये दस सालों की सरकार जिसने गरीबों को नकारा है जो एंकर से भरी होई है आलत से भरी होई है ये सरकार नहीं होती समझ लीजिये सारा खेल आज आपके साथ कॉंग्रेस और कॉंग्रेस के नेपता कॉंग्रेस का एक एक कारिकरता खड़ा है आपके लिए छे गारंटी लाए हैं हम सुन लीजिए महालक्ष्मी योजना बेहनों आपको पच्छिस सो रुपए आपके खाते में हर महीने मिलेंगे गैस का सिलिंडर पाथ सो रुपए में मिलेगा बस की यात्रा मुफ्त में पूरे तेलंगाना में आपको मिलेगी राए तु भरोसा दो लाग तक फसल का लोन माफ होगा किसानों को साल आना आज कल दस हजार रुपए प्रतिय कर मिलता है हम पन्रह हजार देंगे खेत मजदूरों को बारा हजार देंगे दान में पाथ सो रुपए प्रतिक्विंटल बोनस मिलेगा आपको ग्री जोती योजना में दो सो यूनिट बिजली आपको फ्री मिलेगी और चौबिस घंटे आपको बिजली मिलेगी इंद्रम माइंड लुसकीब आप घर बनाना चाहेंगे घर के लिए आपको जमीन फ्री मिलेगी और घर बनाने के लिए आपको पाँच लाख रुपए दिये जाएंगे राज्या रोग्यश्री योजना राज्या रोग्यश्री योजना अरे मेरे बाई मेरा गला खराब हो जाएगा चीकते चीकते तो जिसे शान्ती रख लो राज्या रोग्यश्री योजना इसमें दस लाख तक आपको हेंट इंशॉरंस मिलेगा मतलब दस लाख तक आपका इलाज फ्री में होगा बुजर्गों के लिए चार हजार रुपए प्रती महीने आपको मिलेंगे युवा विकासन स्कीम लाएंगे इसमें एक विद्या भरोसा कार्ड मिलेगा युवाओं को उस कार्ड के जरीए आपको पांच लाक तक मुफबियाज का लुन मिलेगा शिक्षा के लिए हम दो लाक रोसगार आपको बना के दिखाएंगे और तैलंगाना के शहीदों के परिवारों को लिए एक रोसगार कम से कम हर परिवार को दिलवाएंगे मेरे उबी सी, दलेत और आदिवासी भाईयों आपके लिए लोकल बॉडीज में 42 प्रतिशत तक अरक्षन किया जाएगा और नया नेतरित वहम बनवाएंगे आपके लिए वनादिकार कानून लागो होगा और योगे लोगों के लिए पटे भी होंगे, मिलेंगे S.C. और S.T. परिवारों के लिए 12 लाख रुपए दिये जाएंगे कल्यान मस्तू योजना में जो B.P.L. जो गरीब से गरीब परिवार है जब इनकी बेटियां शादी करेंगी तब आपको 10 ग्राम सोना और 1 लाख रुपए की मदद मिलेगी इतना सारा काम है सब पढ़के सुना रहे है इंद्रमा पका हाउस कीम इसमें बेघार S.C. स.T. परिवारों को घर मिलेंगे और 6 लाख रुपए की मदद मिलेगी मदगा, माला और अन्यों स.T. जातियों के लिए तीन निगम बनेंगे S.C. स.T. छात्रों के लिए खास रेजिडेंशल स्कूल बनेंगे और फीर्ज की वापसी की स्कीम होगी जो S.C. स.T. के छात्र विदेश में पढ़ने जाना चाहते है उनके लिए भी एक खास सहायता की जाएगी आप चंद्रशेकर जी को अच्छी तरे जानते हैं तेलंगाना के आंदोलन के लिए उन्होंने मंत्री पज से स्टीफा दिया आपकी सेवा करते हैं राट दिन आपके लिए उपलब रहते हैं अच्छे इमानदार और सज्जन व्यक्ति है इन्होंने मुझे बताया कि यहां आपकी कुछ स्थानिय समस्याएं हैं शुगर की फैक्टरी है निम्ज में जो जमीने ली गई उनकी समस्या है और जो धरनी पॉर्टल वाली जमीने उनकी भी समस्या है तो मैं आपको आश्वासन देना चाहती हूँ कि चुनाओं के बाद हम इनके साथ बैठेंगे इन समस्याओं को अच्छी तरे से समझेंगे और इनका हल ढूंड के निकालेंगे आप मेरे साथ मिलके बोलो एक बार आपको फार्म हाउस की सरकार चाहिए या प्रजा पालना वाली सरकार चाहिए आपको दोराला तलंगाना चाहिए या प्रजाला तलंगाना चाहिए आपको बी आरेस के पाथ साल और के दुख चाहिए या कॉंग्रेस के पाथ सालों की करमट सरकार चाहिए जो आपको खुशिया दे और आपके लिए सारा काम करे तो इनको चंदरशेकर जी को भारी से भारी बावमत से जिताओ कॉंग्रेस लाओ और एक ऐसे तलंगाना का सपना जो आपने देखा था वैसा तलंगाना बनाओ जिसमें आपकी तरक्की हो आपका भविश्य उज्वल हो और आपके लिए एक नया सुवेरा जागे मारपू कावाली कॉंग्रेस रावाली जाय पोलो तलंगाना आपने मेरी बातों को बहुत द्याद से सुना इसके लिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद जैहिं